उत्तराखंड में यूनिफॉर्म सिविल कोड आ गया है, बहुत जल्दी ही भारत के कई अन्य राज्यों में भी लागू हो जाएगा और बहुत जल्दी ये पूरे देश में लागू हो जाएगा। लेकिन आज मैं आपसे बात कर रहा हूं यूनिफॉर्म बिजनेस कोड की, समान व्यापार संहिता। जिन कार्यों से भारत की संस्कृति बर्बाद हो रही है उसका लाइसेंस क्यों दिया जा रहा है? जिन प्रोडक्ट से हमारे बच्चे बर्बाद हो रहे हैं, जिन फैक्ट्रियों के प्रोडक्ट से हमारी पूरी जनरेशन बर्बाद हो रही है, उसका लाइसेंस क्यों दिया जा रहा है? भाई हुक्का बार का लाइसेंस देना, सट्टा बार का लाइसेंस देना, बियर बार का लाइसेंस देना, डांस बार का लाइसेंस देना, इससे क्या सनातन संस्कृति मजबूत हो रही है क्या? इससे सनातन धर्म मजबूत हो रहा है क्या? इससे हमारी युवा पीढ़ी के अंदर कोई अच्छी अच्छा संदेश जा रहा है क्या? नहीं। तो ये बिजनेस की श्रेणी में क्यों है? इसको हम बिजनेस क्यों कह देते हैं? इसको उद्योग मंत्रालय इसको लाइसेंस क्यों दे देता है? इसलिए मैं कहता हूं यूनिफॉर्म सिविल कोड से ज्यादा जरूरी है यूनिफॉर्म बिजनेस कोड। समान नागरिक संहिता से जरू-, ज्यादा जरूरी है समान व्यापार संहिता। जिन चीजों से हमारी नेक्स्ट, हमारी, हमारे बच्चे बर्बाद हो रहे हैं, उनका लाइसेंस सरकार देना बंद करे। शराब का, शराब की फैक्ट्री खोलने का लाइसेंस क्यों दिया जा रहा है? और मजाक देखिए, सरकार का एक डिपार्टमेंट शराब फैक्ट्री खोलने का लाइसेंस देता है, शराब का दूसरा डिपार्टमेंट शराब का ठेका खोलने का लाइसेंस देता है, और शराब का और सरकार का तीसरा डिपार्टमेंट नशा मुक्ति केंद्र बनाता है। मतलब गजब जनता को चूतिया बना रखा है। अरे भैया, नशा मुक्ति केंद्र की जरूरत क्यों है? लोग नशा कर रहे हैं, और नशा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि बियर बार, हुक्का बार, सुट्टा बार, डांस बार आप ही खुलवा रहे हो। और बियर बार, हुक्का बार, डांस बार आप क्यों खुलवा रहे हो? क्योंकि बियर बनाने की फैक्ट्री आपने लगवाई है, शराब की फैक्ट्री आपने लगवाई है। आप शराब की फैक्ट्री बनाने का लाइसेंस बंद कर दो, बियर बार, हुक्का बार अपने आप बंद हो जाएंगे, बियर बार, हुक्का बार बंद हो जाएंगे, तो नशा मुक्ति केंद्र की जरूरत ही नहीं। बीमारी भी आप दे रहे हो और समाधान चाहते हो सरकार से हो जाए। मैं तो देश के सभी नागरिकों से निवेदन करता हूं, यदि आप किसी धर्मगुरु से जुड़े हुए हैं तो उससे पूछिए कि धर्म की जय कैसे होगी, अधर्म का नाश कैसे होगा, प्राणियों में सद्भावना कैसे होगी, विश्व का कल्याण कैसे होगा। यदि आप किसी पॉलिटिकल पार्टी से जुड़े हैं तो अपने नेता से पूछिए कि धर्म की जय कैसे होगी, अधर्म का नाश कैसे होगा, प्राणियों में सद्भावना कैसे होगी, विश्व का कल्याण कैसे होगा। ये बियर बार, हुक्का बार, डांस बार, ये जितने सट्टा बार, ऑनलाइन गेमिंग, कौन दे रहा है इसका लाइसेंस? और वो भी बिजनेस के नाम पे।
भाई हम जुआ खाना खुलवा के भारत की जीडीपी बढ़ाएँगे क्या? हम ऑनलाइन गेमिंग शुरू करा के भारत की जीडीपी बढ़ाएँगे? हम ये चकला घर खुलवा के और बियर बार खुलवा के भारत की जीडीपी बढ़ाएँगे क्या? इसको हम व्यापार की श्रेणी में क्यों रखे हुए हैं? संविधान कहता है सबको व्यापार करने का अधिकार है, लेकिन व्याभिचार करने का अधिकार थोड़ी है। हम तो व्यापार के नाम पे व्याभिचार करवा रहे। और एक बात और, कोई फैक्ट्री खुलती है तो उसका एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट होता है। इस फैक्ट्री से एनवायरमेंट पे क्या प्रभाव पड़ेगा। कोई फैक्ट्री खुलती है तो हम कभी ये नहीं देखते कि ये जो फैक्ट्री में सामान बनेगा इससे हेल्थ पे क्या प्रभाव पड़ेगा। हेल्थ इंपैक्ट असेसमेंट नहीं करते, इन्वायरमेंट इंपैक्ट असेस करते हैं कि भाई इस जो जो फैक्ट्री खुल गई इससे एयर पोल्यूशन कितना होगा, वाटर पोल्यूशन कितना होगा, नॉइज पोल्यूशन कितना होगा। कभी ये नहीं सोचते इस फैक्ट्री में बनने वाले सामान से लोगों के स्वास्थ्य कैसा होगा। हेल्थ इंपैक्ट असेसमेंट नहीं करते, सोशल इंपैक्ट असेसमेंट भी नहीं करते कि ये जो फैक्ट्री में सामान बन रहा है इससे समाज पे क्या परिणाम होगा। कल्चरल इंपैक्ट असेसमेंट भी नहीं करते ये जो सामान बन रहा है उससे भारत की संस्कृति बर्बाद होगी या भारत की संस्कृति का प्रचार प्रचार प्रसार होगा। तो इन्वायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट करेंगे लेकिन हेल्थ इंपैक्ट असेसमेंट नहीं करेंगे, कल्चरल इंपैक्ट असेसमेंट नहीं करेंगे, मेंटल इंपैक्ट असेसमेंट नहीं करेंगे कि इस फैक्ट्री में जो सामान बनेगा इससे लोगों की मानसिकता किधर जाएगी। अश्लीलता क्यों बढ़ रही है? सरकारें बढ़वा रही है। मैं गारंटी के साथ कहता हूं, कानून बना दिया जाए, कोई भी बॉलीवुड का एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर गंदी न फ़िल्म बना पाएगा ना गंदा सीरियल बना पाएगा। कानून घटिया है तो बॉलीवुड वाले अश्लीलता परोस रहे, कानून घटिया है तो लोग हुक्का bar, dance bar, beer bar खोल रहे। इसको हम बिज़नेस थोड़ी कह सकते हैं। ये गंदी फ़िल्म बनाना ये कोई बिज़नेस है क्या? गंदे सीरियल बनाना ये कोई बिज़नेस है क्या? हम क्यों नहीं फ़िल्मों का मेंटल इंपैक्ट असेसमेंट करते, सोशल इंपैक्ट असेसमेंट करते, हेल्थ इंपैक्ट असेसमेंट करते, कल्चरल इंपैक्ट असेसमेंट करते? मेरा आप लोगों से निवेदन है, इन चीजों के खिलाफ बोलना शुरू करिए। और कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम पांच हजार फेसबुक फ्रेंड बना लीजिए। पांच हजार फेसबुक फ्रेंड आराम से रोज सौ दो सौ लोगों को अपने फेसबुक पे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजिए, अगले एक डेढ़ महीने, दो महीने के अंदर आपके पांच पांच हजार फेसबुक हो जाएंगे। और समस्या, मूल कारण और अस्थायी समाधान लिखना शुरू करिए। छोटी छोटी बच्चियों के साथ बलात्कार हो रहा है, कहां से हो रहा है? नशे के कारण हो रहा है और फिल्मों के गंदे फिल्मों के कारण और गंदे सीरियल के कारण हो रहा है। व्याभिचार जो फैल रहा है, कहां से फैल रहा है? जो घटिया फिल्में बनती हैं, घटिया सीरियल बनते हैं और नशा।
नशा तस्करी रोकी जा सकती है, अश्लीलता को रोकी जा सकती है, अपराध को रोका जा सकता है, ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका समाधान नहीं हो सकता। मानव निर्मित जितनी भी समस्याएँ हैं उनका हंड्रेड परसेंट इलाज कानून के ज़रिए हो सकता है। जो दैवी समस्याएँ हैं, भूकंप है, बाढ़ है, सुनामी है, तूफ़ान है, बहुत गर्मी है, बहुत बरसात है, इसका इलाज हमारे पास नहीं है। लेकिन हम लोग दैविक समस्याओं से परेशान नहीं है, हम मानवीय समस्याओं से परेशान हैं, हम हम उन समस्याओं से परेशान हैं जो इंसान के द्वारा शुरू की गई है। और इंसान के द्वारा जो समस्या शुरू की गई है वो कोई लाइलाज नहीं है। इंसान के द्वारा शुरू की गई सभी समस्याओं का इलाज इंसान कर सकता है, कानून बना के हो सकता है। इसलिए मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ, अश्लीलता खत्म हो, नशा खत्म हो, इसके लिए जरूरी है एक यूनिफॉर्म बिजनेस कोड बनाया जाए, समान व्यापार संहिता। व्यापार के नाम पे, बिजनेस के नाम पे कुछ भी करने की छूट नहीं मिलनी चाहिए। अभिव्यक्त की आजादी के नाम पे गंदी फिल्में, गंदे सीरियल बनाने की छूट नहीं मिलनी चाहिए। भारत में कभी यूनिफॉर्म बिजनेस कोड पे कभी चर्चा नहीं हुई। हेल्थ इंपैक्ट हो, मेंटल इंपैक्ट असेसमेंट हो, सोशल इंपैक्ट असेसमेंट हो, कल्चरल इंपैक्ट असेसमेंट हो, इस पे कभी चर्चा नहीं हुई। ये चर्चा तभी होगी जब आप आवाज उठाएँगे। आप अगर मेरी बात से सहमत हैं, आप मेरी बात से आपको लगता है कि इसको लागू करने से, यूनिफॉर्म बिजनेस कोड बनाने से आपके बच्चों का भला होगा, समाज का भला होगा, परिवार का भला होगा, हमारे देश का भला होगा, सनातन संस्कृति का प्रचार प्रसार होगा, तो इसके लिए आवाज उठाइए। दल गुलामी छोड़िए, जहाँ बोल सकते हैं वहाँ बोलना शुरू करिए। अपने महामंडलेश्वर से बोलिए, अपने धर्मगुरु से बोलिए, अपने कथावाचक से बोलिए, अपने सांसद से बोलिए, अपने विधायक से बोलिए, और पाँच हजार फेसबुक फ्रेंड बना के अपने फेसबुक पे लिखना शुरू करिए। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, बदलाव जरूर आएगा।